Hello friends, welcome back to my channel Vandana's boutique. तो फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में हमने princess cut pack neck blouse की कटिंग करी थी। आज मैं उसकी स्टिचिंग आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। जितना कटिंग इम्पोर्टेंट है उतना ही स्टिचिंग भी इम्पोर्टेंट है। इसके लिए आप लोगों को इस वीडियो में बहुत सारे टिप्स मिलेंगे। वीडियो को बिना स्किप करे आप एंड तक ज़रूर देखेगा। अगर आपने कटिंग वाली वीडियो को नहीं देखा है तो मैं इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगी और पिन कमेंट भी कर दूंगी, आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। अब हम ब्लाउज की स्टिचिंग शुरू करेंगे। तो यहाँ पर मैंने सभी पीसेस को साइड कर लिया है। सबसे पहले हम स्लीव्स की स्टिचिंग करेंगे। इसमें हमें पाइपिंग को कवरिंग करना है। तो देखिए, मैंने अस्तर वाले फैब्रिक को लिया है और यहाँ पे पहले हम पाइपिंग को अटैच कर लेंगे। तो एक स्लीव्स में मैंने यहाँ पे पाइपिंग को अटैच कर लिया है। सेम तरीके से मैं दूसरी साइड के स्लीव्स में भी पाइपिंग अटैच कर लूँगी। अब इसके ऊपर रखना है हमें मेन फैब्रिक को। तो मेन फैब्रिक को बराबर तरीके से रखना है क्योंकि मैंने दोनों फैब्रिक फिक्स कटिंग किया हुआ है। अगर आप बिगिनर्स हैं तो इस तरीके से आप पिन लगा सकते हैं या मेन फैब्रिक में हाफ इंच का मार्जिन चारों तरफ से एक्स्ट्रा रखिए और इस तरीके से फिर अटैच करने के बाद जब हम बैक साइड की तरफ पलट देंगे तब फिर आप फाइव नंबर का स्टिच लगा के एक्स्ट्रा फैब्रिक की कटिंग कर सकते हैं। तो मेन फैब्रिक भी मैंने अटैच कर लिया है। अब जो मैंने पिंस लगाए हैं इनको हटा देंगे, अस्तर को बाहर की साइड ओपन करेंगे। अब हमें इसके किनारे में धार स्टिच लगानी है, इससे ब्लाउज में फिनिशिंग बनी रहती है। तो स्टिच लग गया है। अब हम इसको इस तरीके से एक साथ में बराबर तरीके से रखेंगे। इसके चारों तरफ से मैं फाइव नंबर का स्टिच लगा लूँगी। सेम तरीके से मैं दूसरे साइड के स्लीव्स को भी रेडी कर लूँगी। तो देखिए, मेरा ये दूसरा स्लीव्स भी रेडी हो गया है और इस तरीके से हमें दोनों को बराबर नाप लेना है। अगर थोड़ा भी छोटा बड़ा है तो हमें कटिंग कर लेना है। दोनों स्लीव्स रेडी हो गए हैं, इनको मैं साइड कर दूंगी। अब हमें फ्रंट पार्ट रेडी करना है। तो ये है फर्स्ट वाला पैनल। मेन फैब्रिक में मैंने फ्यूजिंग अटैच करके रखा है। अगर आप लोगों को फ्यूजिंग अटैच करना नहीं आता है तो इसके लिए भी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर भी दिए हुए हैं। उस वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगी, आप उस वीडियो को देख सकते हैं कैसे हम फ्यूजिंग को अटैच करें। तो यहाँ पर हमारा ये हाफ इंच का स्टिचिंग का मार्जिन इसी में है। तो अब मैं इसे पहले ओपन करूँगी और इसे हम रखने वाले हैं मेन फैब्रिक के ऊपर। मेन फैब्रिक में रखने के बाद हम नेक के किनारे किनारे में सिलाई लगा लेंगे। अगर आप बिगनर्स हैं तो इस तरीके से दोनों साइड में मार्किंग कर लीजिए और उसके बाद एक समान आपकी सिलाई आएगी।
अंदर की साइड में जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसकी हम कटिंग कर लेंगे। और अब अंदर की साइड में जो हाफ इंच का फैब्रिक बचा हुआ है उसके ऊपर कट्स लगाने हैं। तो कट्स लगाने के बाद हम अस्तर को बाहर की साइड ओपन करेंगे, इसमें हम धार स्टिच लगाएंगे। यहाँ पर मैं नेक में नेक कैनवास या नेक फ्यूजिंग जो रहता है वो मैं नहीं लगा रही हूँ, क्योंकि ऑलरेडी नेक छोटा है और ब्लाउज में लाइक्रा फ्यूजिंग भी अटैच करके रखा है, तो ऑलरेडी कपड़ा थिक हो गया है, तो उसमें नेक कैनवास लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको लगाना है तो लगा सकते हैं, लेकिन छोटे नेक में लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। यहाँ पर मैंने ब्लाउज को बाहर के साइड ओपन कर लिया है और किनारे में मैंने पिंस अटैच कर लिया है। अब यहाँ पर ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक आ रहा है बाहर की साइड में, इसकी मैं कटिंग कर लूँगी, क्योंकि मेरे फिक्स है ना, तो अभी अस्तर के साथ में हम अस्तर वाले साइड के पैनल को अटैच करेंगे और जो मेन फैब्रिक है उसके साथ में मेन फैब्रिक को अटैच करेंगे। तो इसमें जो भी पिंस लगी हैं इनको मैं निकाल दूँगी। साइड वाले पैनल को हमें नीचे रखना है और जो सेंटर वाला पैनल है उसे ऊपर से रखते हुए हमें अटैच करना है। तो नीचे की साइड से हमें बराबर रखना है दोनों को और हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए हमें सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जितना भी आपने मार्जिन लिया है उतना ही आपको दबाना है, ना तो कम दबाना है ना ही ज़्यादा दबाना है। और सिलाई करने के टाइम पे बिल्कुल भी फैब्रिक को खींचना नहीं है। ऊपर वाले को जैसे जैसे नीचे वाला शेप आ रहा है उसी तरीके से उस कपड़े को हमें रखना है और हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगाते रहनी है। तो देखिए मैं आराम से लगा रही हूँ, बिल्कुल खींच भी नहीं रही हूँ, केवल हमें उसके शेप के हिसाब से कपड़े को घुमाना है और सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर मैंने फर्स्ट वाला पैनल अटैच कर लिया है। अब मैं ऊपर की साइड में एक बार आपको दिखाती हूँ। देखिए कपड़ा बिल्कुल भी छोटा नहीं है, लेकिन हल्का सा शेप अंदर की साइड से हमें कट करना है। इसे मैं बाद में कट करूँगी, पहले दूसरे साइड के पैनल को भी अटैच कर लेती हूँ। अब इसे हम ऊपर की साइड से अटैच करेंगे। कई लोग की हैबिट होती है कि ऊपर की साइड से करते हैं, कई लोग नीचे की साइड से करते हैं। इसके लिए मैं दोनों पैनल आप लोगों को दिखा रही हूँ, एक ऊपर की साइड से और एक नीचे की साइड से। तो देखिए यहाँ पर भी हम हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगाएंगे। प्रिंसेस कट में केवल आपको इतना ही ध्यान रखना है, स्टिचिंग के टाइम पे कोई भी पैनल को आपको खींचना नहीं है। और जब हम लाइक्रा फ्यूजिंग अटैच करते हैं तो इसमें तो बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि लाइक्रा अपने आप खींचता है तो और ब्लाउज के पीस कम ज़्यादा होते हैं, वो छोटे बड़े होने के इसमें चांस ज़्यादा रहते हैं। नॉर्मली हम कॉटन का कपड़ा भी हम अटैच करेंगे ना, अगर हम खींचेंगे तो ऊपर वाले पीस को या जिस भी पीस को हम खींचते हैं वो पीस थोड़ा तो बड़ा हो ही जाता है। इसके लिए हमें बिल्कुल भी खींचना नहीं है। अब ये देखिए मैं अस्तर वाले पीस को अटैच कर रही हूँ। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं किस तरीके से मैं घुमा रही हूँ।
सेंटर में जब हम आते हैं तो वहाँ पर हमें फुट को धीरे धीरे उठाना है और घुमाते रहना है। हल्के से उठा के हम दूसरी साइड की तरफ घुमाएंगे तो हमारा पॉइंट भी नहीं बनेगा। एक साइड का अटैच हो गया है, सेम तरीके से मैं दूसरे साइड का भी अटैच कर लूँगी। अब हमें इसमें कप्स अटैच करने हैं। तो यहाँ पर मैंने जो साइज़ लिया है 36 बॉडी का बस का साइज़ है, तो इसमें मैं 38 कप साइज़ लूँगी। जितना भी बॉडी का साइज़ आता है, 34 है तो आपको 36 का कप लेना है और 36 का साइज़ है तो हम 38 लेंगे। ऐसे ही 44 का साइज़ है तो 46 का कप लेना पड़ेगा। इस तरीके से कप्स का सेंटर निकाल लेना है। और यहाँ पर मैंने नीचे की साइड से ब्लाउज में 2.75 इंच या 3 इंच में हम नीचे की साइड से मार्क कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने पहले से ही मार्किंग करके रखी है। अब हमें ब्लाउज का सेंटर और कप का सेंटर दोनों को मिलाना है। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है, हम केवल अस्तर में ही कप्स को अटैच करेंगे। मेन फैब्रिक को मैंने पीछे की साइड में किया हुआ है। तो यहाँ पर मैं सेंटर को अच्छे से मिला रही हूँ, क्योंकि सेंटर बराबर तरीके से नहीं मिलेगा तो हमारा कप्स भी क्रॉस लग सकता है। इसके लिए सही तरीके से हमें उसका सेंटर मिलाना है, कप्स का और ब्लाउज का हमारा जो सेंटर आता है। तो अब मैं नीचे की साइड से सिलाई लगाते हुए सेंटर पॉइंट तक आएंगे। यहाँ पर हमें निडल को नीचे डालना है और फुट को हल्का सा हमें उठा के दूसरी साइड की तरफ घुमाना है और आर्मोल की साइड की तरफ सिलाई को बाहर की साइड निकाल देना है। तो एक कप मैंने यहाँ पर अटैच कर लिया है और अंदर की साइड में आप देखिए किस तरीके से कपड़ा कप्स में बैठा हुआ है और यहाँ से भी देखिए सेंटर में हमारी सिलाई आ रही है। सेम तरीके से हमें दूसरे साइड के कप को भी अटैच करना है। तो यहाँ पर भी मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। देखिए मैंने सेंटर सेंटर में मिला दिया है और नीचे की साइड से सिलाई लगाते हुए हम सेंटर में आएंगे, आर्मोल की साइड की तरफ सिलाई को निकाल देंगे। तो देखिए यहाँ पर दोनों कप्स मैंने अटैच कर लिए हैं। अब हमें मेन फैब्रिक से इसे कवर कर लेना है और इसके चारों तरफ से मैं 5 नंबर का स्टिच लगा लूँगी। तो एक बार मैं अंदर की साइड से आपको दिखाती हूँ। यहाँ पर देखिए किस तरीके से कप्स के अंदर फैब्रिक अच्छे से बैठा हुआ है। यहाँ पर अंदर की साइड में मुझे डार्ट लगाना था, लेकिन मैं पहले लगाया नहीं, अभी तो नहीं लगाऊंगी। अगर आपको लगाना है तो आप कप अटैच करने से पहले डार्ट लगा सकते हैं और बाहर की साइड में भी फिर सेंटर में डार्ट लगाना पड़ेगा। अब मेन फैब्रिक में मैं नीचे की साइड से हाफ हाफ इंच का मार्किंग कर रही हूँ। ये आप लोगों को दिखाने के लिए कर रही हूँ। नीचे का मैं कवरिंग करने वाली हूँ पाइपिंग को। इसके लिए मैं मेन फैब्रिक में पहले पाइपिंग को अटैच करूँगी और उसके बाद अस्तर वाले फैब्रिक को उसके ऊपर रख के फिर से हम दोबारा सिलाई करेंगे।
तो यहाँ पर मैं रेडीमेड पाइपिंग का यूज कर रही हूँ, इसके लिए इसे मैं कवर कर रही हूँ और फ्यूजिंग ऑलरेडी अटैच कर रखा है तो मैं कमर में पट्टी अटैच नहीं करूँगी। तो यहाँ पर से देखिए एक साइड से मैं जहाँ पर मैंने मार्किंग किया था वहाँ पर पाइपिंग को रखते हुए मैं पहले सिलाई लगा लूँगी। तो इस तरीके से हम पूरे ब्लाउज में किनारे तक सिलाई लगाएंगे, एक्स्ट्रा पाइपिंग कट कर लेंगे। तो मेन फैब्रिक में मैंने पाइपिंग को अटैच कर लिया है। अब ऊपर से मैं अस्तर से इसे कवर कर लूँगी। अब इस तरीके से रखेंगे और फिर से हमें सिलाई लगानी है। यहाँ पे हमें सिंगल फुट का ही यूज करना है, तभी हमारा एकदम, अ, पाइपिंग के किनारे में सिलाई लगेगी। अब हमें मेन फैब्रिक को एक साइड करना है और अस्तर वाले फैब्रिक को एक साइड में कर देना है। अस्तर वाली साइड में हमें धार स्टिच लगानी है, इससे हमारा अस्तर बाहर की साइड में लटकेगा नहीं। कई बार हम लोग जब सिलाई नहीं लगाते हैं तो बाहर की साइड निकलने लगता है, मेन फैब्रिक से बाहर दिखने लगता है। उल्टी वाली साइड को हमें अंदर की साइड पलट देना है। तो इसे हम अच्छे से बराबर कर लेंगे। जो साइड हमारी ओपन है उसको हम सिलाई लगा के पैक कर लेंगे। तो एक साइड में मैंने सिलाई लगा ली है, सेम तरीके से मैं दूसरी साइड में भी सिलाई लगा लूँगी। तो यहाँ पर आप फाइव नंबर का स्टिच लगा सकते हैं। शोल्डर और आर्मोल वाली साइड को भी हमें सिलाई लगा के पैक कर लेना है। सेम तरीके से मैं दूसरे साइड के आर्मोल और शोल्डर में भी सिलाई लगा लूँगी। आर्मोल के यहाँ पे हल्का सा शेप देना है हमें, तो इस तरीके से हम कट कर लेंगे। सेम तरीके से मैं दूसरी साइड भी जो हल्का सा बाहर की साइड आ रहा है उसे कट करूँगी। यहाँ पर हमने फ्रंट पार्ट रेडी कर लिया है, इसे हम साइड कर लेंगे। अब हमें करना है बैक पार्ट को रेडी। तो ये है हमारा बैक पार्ट। तो मेन फैब्रिक को मैं अभी अलग कर देती हूँ और पहले मैं अस्तर वाला फैब्रिक आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए सेंटर में मैंने अलग से फैब्रिक अटैच किया हुआ है, क्योंकि मैं सेंटर में एक्स्ट्रा मार्जिन रखना भूल गई थी, क्योंकि बैक साइड में हमें जिप अटैच करनी है तो हमें मार्जिन अलग से रखना पड़ेगा। अगर आप हुक भी लगा रहे हैं तब भी आपको मार्जिन लेना है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया था, रिवील सिविल टेप से हाफ इंच का फैब्रिक अलग से बाहर की साइड में अटैच करके रखा है। तो यहाँ पर आप लाइन से चौक की मार्किंग से आगे की साइड में फैब्रिक देख रहे होंगे, तो इतना एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने इसमें लिया हुआ है। मेन फैब्रिक और अस्तर दोनों को अलग-अलग करना है। पहले हमें कमर में बैक में हमने जो डाट के लिए मार्किंग किया है वो अलग-अलग हम लगाएंगे, एक साथ में हमें नहीं लगाना है क्योंकि हमें पाइपिंग कवरिंग करनी है। तो इसके लिए मेन फैब्रिक में हमें अलग डाट लगाना पड़ेगा और अस्तर वाले में अलग से डाट लगाना पड़ेगा। तो मैंने दोनों में डाट लगा लिया है। अब ये मेन फैब्रिक को हम रखेंगे और कमर में हमें, अ, पाइपिंग को अटैच करना है। तो यहाँ पर मैं पहले सिंगल फुट लगा लूँगी।
तो इस तरीके से हम कमर की साइड में रखेंगे और एक साइड से पाइपिंग को अटैच करेंगे। तो इस तरीके से हमें पाइपिंग के किनारे किनारे में ही सिलाई लगानी है। अब मेन फैब्रिक के ऊपर हमें अस्तर वाला फैब्रिक रखना है। फिर से एक बार हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। नेक वाली साइड में आएंगे, यहाँ पर भी हमें सिलाई लगानी है। तो ऊपर की साइड में मैं हाफ इंच का मार्किंग करूँगी, उसी के हिसाब से सिलाई लगाऊंगी। तो एक साइड से हम सिलाई लगाएंगे और नीचे की साइड में हम निकाल देंगे और अंदर की साइड में हम कट्स लगाएंगे। अब हमें इसे पलट लेना है, तो इसे बाहर की साइड ओपन कर लेंगे। नेक में पहले किनारे में अस्तर वाले में धार स्टिच लगाएंगे, तो इससे हमारा कपड़ा नेक की साइड में बाहर की साइड निकलेगा नहीं, तो इससे फिनिशिंग बनी रहेगी। तो इसे हम अच्छे से पलट लेंगे और ब्लाउज को अच्छे से आयन कर लेंगे। तो ये एक पीस रेडी कर लिया है। सेम तरीके से मैं दूसरे साइड के पीस को भी रेडी कर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने सेंटर में इंटरलॉक कर लिया है और यहाँ पे किनारे में देखिए मैंने हाफ हाफ इंच का जो मार्जिन लिया था उसमें मार्क कर लिया है और ऊपर की साइड से मैं वन एंड हाफ इंच तक का मार्किंग करूँगी और यहाँ पर मैं मार्किंग तक सिलाई कर लेंगे। तो यहाँ पर हम आगे पीछे करके दो तीन बार लॉक कर लेंगे, क्योंकि हमारा यहाँ पे जिप लॉक होगा, इसके लिए हमें आगे पीछे करके लॉक करके दो तीन सिलाइयाँ लगा लेनी है। तो यहाँ पर मैं इनविजिबल जिप यानी कि कंसील जिप भी आप बोल सकते हैं, इसे मैं अटैच कर रही हूँ। तो इस तरीके से मैं नीचे की साइड से ऊपर की साइड में ओपन करूँगी। तो देखिए किस तरीके से मैंने पकड़ा है। जैसे ही हम ऊपर की साइड खोलेंगे तो हमें जो जिप की पट्टी है उसे पलट लेना है और किनारे में हमें रखना है। जहाँ पर हमने मार्जिन छोड़ के रखा है वही मार्जिन के ऊपर हमें जिप को रखना है। हाफ इंच हमें जिप को बाहर की साइड निकालना है। स्टार्टिंग में हमें आगे पीछे करके लॉक करना है, जिससे कि हमारा जिप जल्दी खुलेगा नहीं। अब राइट हैंड से हमें जिप ओपन करते रहना है और सिलाई लगाते रहनी है। इससे हमारे जिप के एकदम नज़दीक में सिलाई लगती है। जब हम जिप बंद करेंगे तो फिर हमारी जिप बाहर की साइड में दिखाई नहीं देती है। इसके लिए इसे इनविजिबल जिप बोला जाता है। तो ये देखिए एक साइड में मैंने जिप को अटैच कर लिया है। अब मैं इसे बाहर की साइड निकाल दूंगी। जिप के दूसरे किनारे में हम बाद में सिलाई लगाएंगे, पहले हम दूसरे साइड की जिप को अटैच कर लेंगे। तो फिर से हमें कमर वाली साइड में आना है। हम नीचे से लगाना स्टार्ट करेंगे। हाफ इंच का जिप हम छोड़ देंगे। यहाँ पर पहले मैं जो जिप का दूसरा वाला साइड है वहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ।
तो यहाँ पर हमें थोड़ा सा आगे पीछे लॉक करके फुट को उठाना है। अब दूसरी साइड की तरफ हम घुमाएंगे। अब हमारे जिप के किनारे में हमें सिलाई लगानी है। तो राइट हैंड से हमें जिप को ओपन करते रहना है और फिर हमें उसके किनारे में सिलाई लगाते रहनी है। तो इस तरीके से एकदम किनारे किनारे में लगाएंगे। हम जिप को ओपन करेंगे ना तो जिप के एकदम नीचे एंड में हमारी सिलाई लगेगी, तो बराबर तरीके से हमारी वो फिर इनविजिबल हो जाएगी, नहीं तो फिर बाहर की साइड में सीधी साइड में जिप दिख जाती है। पहले हमने जो जिप अटैच करके रखी है उसके दूसरे वाले किनारे में हमें सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पर सिलाई लग गई है। एक बार मैं जिप को बंद करके देखूंगी तो देखिए हमारा जिप बराबर तरीके से लगा हुआ है। अब यहाँ पर जो एक्स्ट्रा जिप हमने रखा था ना उसे हम कट करेंगे। स्टार्टिंग में हाफ इंच रहता है, वहाँ पर एक प्लास्टिक की लॉक लगी रहती है जिससे कि जिप हमारा बाहर ना निकले। तो उसे मैंने बाहर की साइड में हाफ इंच रखा था। अब हमारा जिप अटैच होने के बाद मैंने उसे कट कर लिया है। अब यहाँ पर देखिए थोड़ा सा मैं जो हाफ इंच हमने एक्स्ट्रा पट्टी रखी थी ना उतने में मैं सिलाई लगा लूँगी, जिससे कि बाहर की साइड ये पलटी नहीं होगा। तो इस तरीके से दूसरे साइड में भी मैं किनारे में सिलाई लगा लूँगी और आगे पीछे हमें लॉक कर लेना है। तो ये हमारा जिप लग गया है। नीचे की साइड में मैं एक हुक लगा लूँगी, हुक और आई। यहाँ पर हम रेडीमेड आई लगा सकते हैं। अब ऊपर की साइड में जो एक्स्ट्रा जिप बची हुई है उसे हम कट कर लेंगे और यहाँ पर हमें एक पट्टी फोल्ड करके यहाँ पे स्टिच कर लेनी है। तो इस तरीके से मैं ये अस्तर को फोल्ड करूँगी, क्योंकि जिप क्या है नेक में फिर बार-बार वहाँ पे लगेगा, तो इसके लिए यहाँ पे हमें इसे कवर करना है। तो इस तरीके से हम कवर करेंगे। पहले एक साइड से हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे और दूसरी साइड भी हमें इसे फोल्ड करके अंदर की साइड में डाल देना है। तो यहाँ पर हम अंदर करने के बाद ऊपर से सिलाई लगा लेंगे, जिससे कि हमारा जिप भी कवर हो जाएगा और ऊपर हमारा स्किन में बार-बार लगेगा नहीं। तो यहाँ पर हमारा बैक पार्ट भी रेडी हो गया है। और एक बार मैं फिर से आपको जिप ओपन करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पर आप ये देखिए, ऊपर मैंने वन एंड हाफ इंच का गैप रखा है, उतने में हमने ऊपर से पैक किया हुआ है। तो बैक पार्ट तो रेडी हो गया है। अब हमें शोल्डर्स को अटैच करना है। अब हमें बैक के शोल्डर के अंदर फ्रंट के शोल्डर को रखना है और इस तरीके से शोल्डर को अटैच कर लेना है। इससे हमारे शोल्डर कवर हो जाएंगे। सेम तरीके से मैं दूसरी साइड के शोल्डर को भी अटैच कर लूँगी। हाफ इंच का मार्जिन हमें यहाँ पे लेना है, या जितना मार्जिन आप ले रख रहे हैं उतना ही फिर आपको दबाना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने बैक साइड का जिप भी लगा दिया है और शोल्डर के यहाँ पे हल्का सा बाहर की साइड में है तो वो मैंने कटिंग करके निकाल दिया है।
अब ब्लाउज के साथ में हमें स्लीव्स को अटैच करना है तो यहाँ पर हमें फ्रंट आर्मोल और बैक आर्मोल को चेक कर लेना है, उसके बाद ही हमें लगाना स्टार्ट करना है। तो देखिए, एक साइड से मैं स्लीव लगाना स्टार्ट कर रही हूँ और हल्के हाथ से हमें लगाना है, खींचना बिल्कुल भी नहीं है। ब्लाउज के शोल्डर के यहाँ पे हमें स्लीव्स का सेंटर आना चाहिए, जो हमने कट करके मार्किंग किया हुआ है। अब मैं यहाँ से दूसरी साइड की तरफ सिलाई लगा लूँगी। तो इस तरीके से पकड़ते हुए हम दोनों को बराबर पकड़ेंगे और आर्मोल की साइड की तरफ निकाल देंगे। सेम तरीके से दूसरे साइड के स्लीव्स को भी अटैच कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए बिल्कुल भी छोटा बड़ा नहीं हो रहा है। अब हमें साइड की फिटिंग करनी है। तो यहाँ पर हमने जो पहले से ही मार्किंग करके रखा है उसी के ऊपर सिलाई लगानी है। तो एक साइड में हमारी मार्किंग है, दूसरी साइड में मार्किंग नहीं है, तो मैंने उसी को मेजरमेंट करके मार्क कर लिया है। तो स्लीव्स में देखिए पहले की ही मार्किंग है, सेम उसी के ऊपर हमें फिटिंग लगानी है। तो ये हमारी फिटिंग वाली सिलाई है। सेम तरीके से मैं दूसरी साइड भी सिलाई लगा लूँगी। तो यहाँ पर से हम पहले स्लीव्स में मार्क कर लेंगे, उसके बाद यहाँ पर स्टार्टिंग में हम लॉक करेंगे और फिर हमें आर्मोल के पॉइंट में सिलाई लगाते हुए लेके आना है। नीचे की साइड में जो मार्किंग है उसी के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। लास्ट में हमें लॉक करके बाहर की साइड निकाल देना है। तो मैं साइड में दो से तीन एक्स्ट्रा सिलाइयाँ लगा लूँगी, जो कि कभी भी फ्यूचर में खोल सकें। तो यहाँ पर हमारा ब्लाउज रेडी हो गया है। तो एक बार मैं आपको बैक साइड से भी दिखाती हूँ। तो ये देखिए बैक साइड में देखिए, और आर्मोल के पॉइंट में एक बार मैं सिलाई आप लोगों को दिखाती हूँ। देखिए जो हमारी फिटिंग वाली सिलाई है पूरी एक लाइन में ऊपर जा रही है और आर्मोल वाली सिलाई आर्मोल की साइड जा रही है। सेम तरीके से ये देखिए दूसरी साइड भी बराबर आ रही है। अगर सेम बराबर तरीके से हमारे स्लीव्स के और बॉडी के आर्मोल की कटिंग बराबर तरीके से होगी तो इसी तरीके से आपका भी सिलाई आएगा। सेंटर में हमने जिप अटैच किया था, तो यहाँ पर नीचे की साइड में एक हुक अटैच करना है, तो उसे मैं बाद में अटैच कर लूँगी। अब मैं आपको ब्लाउज का फाइनल लुक दिखाती हूँ। तो यहाँ पर अभी आप नेक देखिए, ये एकदम नेक को टच करके नहीं है, क्योंकि मुझे इतना पैक नहीं चाहिए, इसके लिए मैंने नेक को थोड़ा सा डीप किया हुआ है। अगर आपको ऊपर एकदम गर्दन को टच करके चाहिए तो फिर आपको और ऊपर लेना पड़ेगा, क्योंकि मेरा बैक साइड में जिप है। अगर मैं डीप नहीं करती फ्रंट साइड में तो हमारा सिर भी इसमें नहीं जाता। अगर आपको इससे भी ऊपर थोड़ा सा पैक करना है तो आप फ्रंट साइड की नेक की लेंथ को थोड़ा सा ऊपर की साइड में कर सकते हैं और बैक में आपको हुक रखना पड़ेगा, जो कि आपको पहनने में और खोलने में कोई प्रॉब्लम ना हो। अगर आप जिप लगाएंगे और साइड जिप करेंगे तो फिर आपको इसी तरीके से रखना पड़ेगा, क्योंकि हमारा फिर नेक पूरा पैक हो जाता है। बैक साइड में भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने थोड़ा सा लेंथ बढ़ाया हुआ था। मैंने जिस हिसाब से आप लोगों को कटिंग के टाइम पे बताया, मैंने थोड़ा सा हाफ इंच और नेक लेंथ को बाद में उसको अल्टर किया था, लेकिन मैंने जो कटिंग के टाइम पे आप लोगों को बताया हुआ है वो आपको फिक्स करना है अगर आप बैक हुक कर रहे हैं तो। बैक साइड से आप ब्लाउज की लेंथ भी देख सकते हैं, बराबर बैठा हुआ है, कहीं से भी ऊपर नीचे नहीं है, पूरा स्ट्रेट बैठा हुआ है। इसमें मैंने हुक लगा के रखा है तो परफेक्ट तरीके से वो एकदम टाइट बैठेगा। जिप लगाने के बाद हमें हुक लगाना बहुत ज़रूरी है, तो इस चीज़ का आप ध्यान ज़रूर दीजिए। शोल्डर आप यहाँ पर देख सकते हैं, परफेक्ट तरीके से शोल्डर बैठे हुए हैं। कई लोगों को शोल्डर डाउन करने में बहुत सारा कन्फ्यूजन रहता है, तो यहाँ पर अभी आप देखिए शोल्डर कैसे नीचे की साइड में डाउन है। इसी के लिए हमें शोल्डर डाउन करके वो कटिंग करके निकालना पड़ता है। अगर हम नहीं निकालेंगे तो ऊपर की साइड में उठा हुआ जैसा रहेगा। यहाँ पर मैंने हाथ ऊपर की साइड में रखे हुए हैं, इसके लिए हल्का सा उठा हुआ दिख रहा है, लेकिन हम हाथ नीचे करेंगे तो वो परफेक्ट तरीके से बैठ जाएगा। अगर आपने कटिंग वाली वीडियो नहीं देखी है तो मैं उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगी और पिन कमेंट भी कर दूंगी, तो उस वीडियो को एक बार ज़रूर देखिएगा। I hope आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में। Thanks for watching.